करनाल की इंद्री के विधायक रामकुमार कशप ने कहा कि जन प्रतीनिदी होने के नाते विधान सबाशेत्र के लोगों को पता दे कि विधायक रामकुमार कशप ने विभिन गाउं से आए ग्रामीन लोगों की समस्याओं और उनके शिकायतों को सुना और उनके शिग्र समाधान के लिए अधिकारियों को फोन के माध्यम से तुरंट समाधान करने के निर्देश दिये उनने का कि उनका यही प्रयास है कि उनके विधानसवा शेत्र में अधिक से अधिक विकास कार्य करवाए जाएं ताकि शेत्र के लोगों को विकास कार्यों का लाब मिल सके उन्होंने का कि ग्रामीन शेत्र में चल रहे विकासकारियों ग्रामीन शेत्र में आगामी समय में होने वाले विकासकारियों में धनराशी की कोई कमी नहीं आने दी जाएगी विधायक ने का कि वे जादातर समय अपने ही विधानसवा शेत्र में रहते हैं लेकिन हर सोमवार को निश्चित तोर से उनके द्वारा अपने निवास्थान पर जन सुनवाई कारेक्रम आयोजित कर लोगों की समस्याओं का समाधान करने का प्रयास किया जाता है उनके समक्ष सबसे जादा पढ़े लिखे युवा रोजगार से संबंदित समस्याओं लेकर आते हैं और उनका प्रयास भी यही है कि पढ़े लिखे युवाओं को रोजगार मिले प्रदेश तरकार भी इस दिशा में बहुत गंभीता से कारे कर रही है जन सुनवाई कारे करम में हलके के लोगों ने उनके समक्ष रोजगार, पीले राशन कार्ड, स्थानांत्रण, बुढ़ापा, विद्वा, निराश्रित, पेंशन, लगवाने, बिजली, बिलो, तथा आर्थिक, सहयता जैसी अनेकों समस्याओं को रखा जिनके शिद्व समाधान के लिए उन्होंने लोगों को आश्वासन दिया जाब लेकर के यहां पर पहुंचें थे, तो उस कड़ी में आप देख रहे हैं थे, काभी कारे करता और अंदरी के वासी यहां पर थे, तो मैंने सभी की बास मस्यों को सूना, इस समस्यों में मैंने देखा, ज़्यादा समस्या रोजगार से सबन दी थी ब्रेकिंग न्यूज, रास बसेरा आप के लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हर्याना सरकार की अफॉर्डबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी 6 लाक रुपे तक की सुविधाओं के रूप में सबसीडी, जैसे की फ्री पार्किंग, EDC, IDC फ्